ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दूस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 दिसंबर बुद्वार के रासी फल के बारे में कि इह दिन दुलाराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा तुला राशी वालों के लिए बुद्धुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो जीवन साती से आज आपको शेहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्याबी प्राप्त होने की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह बरिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विद्Яर्तियों को भी उच्छ सिद्ध प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिस से उनकी लंबे समय से परतिक्षित उच्छ शिक्छा की कामना पूरी हो सकती हैं ज्यादोस्तों कार्य चेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं ज्याद उस्तों आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वाता वर्न रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कारे को करने का प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत प्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कारे वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेस करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम य परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने करेछित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथ साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कारण अले में आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है कारण सपलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथ साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे चेतर में भी काम के अधिक्ता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सहियम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का कून रूप से आनन्द लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत दी होगी जैदुस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के उपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रैतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तिती रहेगी विध्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थीती रहेगी नौक्री में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिसान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे सुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को मोदक का भोग लगाएं इसके बाद आप उस मोदक को स्वैम ना खाकर दूसरों को खिलाएं या दोस्तों ऐसा करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो विए आपके जीवन में परेशानिया चल लेगी हैं समस्त परेशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फोलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारने भगवान श्री गनेश जी के आसिरवाद से बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनीश दियका सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनीश सबस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद